पोटेशियम साइनाइड का सवाल उन्होंने उठा दिया कि जो राम रामायण में जो रचना है उसमें कुछ बातें ऐसी है जो पोटेशियम साइनाइड की तरह है। तो ये यानी वो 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 लाइन पढ़ने से लोग जहर की तरह वो काम करेगा। तो ये सब बिंदु जहाँ तक है वो अपने जिस तरह से रखा रखा है उन्होंने उसमें कहीं न कहीं सनातन धर्म हो या या हिंदू धर्म हो उसे ऐसे इस धर्म में जो लोग हैं जिसकी आस्था है रामायण से तो उसके आस्था पर ज़रूर ठेस पहुंचेगा। अमित शाह जी गृह मंत्री जी उठा रहे हैं ये लाजमी है इसलिए क्योंकि आज वही लालू जी हैं वही तेजस्वी जी हैं वही सारे आरोप हैं और कई आरोप में चार्जशीट भी दायर हो गए हैं तो परिस्थितियाँ और बदल गई है। उसके बावजूद माननीय मुख्यमंत्री जी यदि तेजस्वी जी के साथ आए हैं राजद के साथ आए हैं और उनका गठबंधन में ये भ्रष्टाचार का जो जीरो टॉलरेंस है करप्शन का वो सवाल जब आज अमित शाह जी ने खड़ा किया है तो इसका जवाब तो माननीय मुख्यमंत्री जी को देना पड़ेगा।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। केंद्रीय गृह मंत्री आज बिहार दौरे पर थे। हालांकि बिहार की सियासत काफी गर्म हुई जब अमित शाह ने जनसभा में कई बातें कही, इंडिया गठबंधन को लेकर भी कहा, महागठबंधन में जो सरकार बनी है उसको लेकर भी उन्होंने तंज कसा। तमाम विषयों पर हमारे साथ बात करने के लिए हैं आम जनता पार्टी राष्ट्रीय के राष्ट्रीय अध्यक्ष विद्यापति चंद्रवंशी। सर, अमित शाह के बिहार दौरे को किस रूप में देख रहे हैं, जिस तरह से उन्होंने इंडिया गठबंधन को लेकर के भी कहा है, चाहे आप बात कर लीजिए महागठबंधन की सरकार को लेकर कहा कि ये लोग का बेमेल शादी हुआ है, तेल और पानी से तुलना किया है।
देखिए, अब इस बात को जहाँ तक विवेचना करने का प्रश्न है, आप कई बिंदुओं पर उन्होंने प्रकाश डाला है तो उन्होंने तेल और पानी का संबंध बताया है, क्योंकि तेल और पानी कभी आपस में घुलनशील नहीं है, वो घुल नहीं सकता है, इसलिए उन्होंने कहा। जबकि उन्होंने यह भी कहा कि आज नीतीश कुमार जी जो है भ्रष्टाचार के मुद्दे पर जीरो टॉलरेंस की बात करते थे, आज कहाँ है ये सब बिंदु। तो जब सवाल उठता है तो उन्होंने जब सवाल उठाया तो हम लोगों ने भी इससे महसूस किया कि हाँ, ये कहना जहाँ तक है कि जिस समय माननीय मुख्यमंत्री जी तेजस्वी जी के साथ थे और उन पर आरोप जो लगा था भ्रष्टाचार का, तो उस आरोप के समय उन्होंने कहा कि जल्द आप जवाब दें, अन्यथा हम गठबंधन से बाहर हो जाएंगे। तो यह सवाल जरूर खड़ा हुआ था कि उन्होंने जो कहा था कि हम करप्शन पर जो है जीरो टॉलरेंस रखते हैं, इसी आधार पर वो साथ छोड़ के महागठबंधन का फिर वो एनडीए के साथ चले गए थे। लेकिन यह सवाल जो आज अमित शाह जी गृह मंत्री जी उठा रहे हैं, ये लाजमी है, इसलिए क्योंकि आज वही लालू जी हैं, वही तेजस्वी जी हैं, वही सारे आरोप हैं और कई आरोप में चार्जशीट भी दायर हो गए हैं, तो परिस्थितियाँ और बदल गई है। उसके बावजूद माननीय मुख्यमंत्री जी यदि तेजस्वी जी के साथ आए हैं, राजद के साथ आए हैं और उनका गठबंधन में ये भ्रष्टाचार का जो जीरो टॉलरेंस है करप्शन का, वो सवाल जब आज अमित शाह जी ने खड़ा किया है तो इसका जवाब तो माननीय मुख्यमंत्री जी को देना पड़ेगा। और जनता की भी नज़र में यह बात है कि जिसको जीरो टॉलरेंस कह करके वो अलग हुए और आज किस आधार पर फिर उनके साथ है, तो सवाल तो बनता है और इसलिए उन्होंने सवाल उठाया और जनता के पंचायत में इसका निर्णय होगा। और हम लोग अपनी नज़र से जो देखते हैं, ये ऐसा ज़रूर लगता है देखने में कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने जीरो टॉलरेंस की बात तो कही थी, शायद ऐसा लगता है कि वो उससे समझौता कर लिए हैं करप्शन के मामले में और और आज महागठबंधन के साथ हैं। तो चाहे इसका मूल कारण यह हो कि वह उन्हें कुर्सी का स्वार्थ हो, प्रधानमंत्री बनने का सपना हो, कोई न कोई कारण है जिस कारण से उन्होंने करप्शन के मामले में जीरो टॉलरेंस को ताक पर रख दिया है। ये बात तो प्रश्न लाजमी है।
लेकिन एक सवाल है कि राबड़ी देवी ने कहा यही इसी सवाल को लेकर के कि हम लोग बनिया नहीं हैं कि नाप तौल का, का हिसाब हम लोग रखते हैं, यानी उन्होंने भी उन्होंने भी कटाक्ष किया। जदयू ने कहा कि अपने गिरवान में झाँक करके देख लें। तो ये आ, किस तरह की राजनीति बिहार में हो रही है? अमित शाह का मिथ, मिथिला पर जो है वो कहीं ना कहीं नज़र है, क्योंकि चौबीस में चुनाव होना है, जाहिर सी बात है। तो इन इन लोगों के बयानों को कैसे देख रहे हैं?
देखिए, जब जहाँ तक राबड़ी जी ने जो कहा कि हम हम बनिया की तरह तौल की तौल की बात नहीं करते हैं, तो ये आप जो जान लीजिए, तौलने और तौलने की बात तो राजनीति में होती नहीं है। जहाँ तक सवाल है कि अपने गिरिवान में झाँक कर देखने की बात जदयू ने कहा कि अपने भी गिरिवान में झाँक करके देख ले, तो झाँक के देखने का विषय अलग है, लेकिन जो अमित शाह जी ने जो विषय को उठा दिया जनता के जनसभा में, भरे जनसभा में उन्होंने यह सवाल जो उठाया कि जो करप्शन के मामले में जीरो टॉलरेंस की बात करने वाले मुख्यमंत्री माननीय नीतीश कुमार जी आज आज कहाँ हैं खड़े हुए, यह सवाल तो खड़ा हुआ है। अब सवाल यह उठता है कि नीतीश जी को इसका जवाब देना है और किस तरह से अपने आप को पाक साफ बताएंगे और जनता के सामने यह जनता को विश्वास में लेने में सक्षम हो पाएंगे, ये देखने का विषय है।
बिहार में सनातन धर्म हो या फिर रामचरितमानस हो, इसको लेकर खूब सियासत हो रही हो रही है। इंडिया गठबंधन का एजेंडा है कि सनातन धर्म को खत्म कर दिया जाए। बिहार के शिक्षा मंत्री कह रहे हैं कि रामचरितमानस जहर है।
क्या लगता है आगे इन लोगों का क्या ये, ये चुनाव के एजेंडा मानते हैं आप?
देखिए, इस विषय पर हम लोग का आम जनता पार्टी राष्ट्र का अपना व्यक्तिगत ये राय है, उसमें मेरा भी अपना राय है कि देखिए राजनीति को धर्म से ज़रूर दूर रखना चाहिए, क्योंकि राजनीति एक अलग विषय है और धर्म एक अलग विषय है। और कहा जाता है कि जब भी धर्म में राजनीति का प्रवेश होगा तो महाभारत होगा, और जब राजनीति में धर्म का प्रवेश होगा, जब राजनीति में धर्म का प्रवेश होगा तो रामायण की रचना होगी।
जी।
तो ये इस बात को गहरी बात है, इसे समझने की आवश्यकता है कि आखिर ये जो सनातन कभी आखिर की माने महा रामायण में पोटेशियम कोई कोई बातें साइनाइड, पोटेशियम साइनाइड की बात उठा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जब इस सब बिंदुओं को छेड़ना यह बताता है कि ये ये पोलराइजेशन का एक प्रयास है और कुर्सी के लिए, सत्ता के लिए कहीं ना कहीं पोलराइजेशन हो रहा है।
साइनाइड है,
तो सवाल उसमें यह है कि दोषी कौन है, सवाल उठाया किसने? सवाल राजद की तरफ से उठा कि पोटेशियम साइनाइड है, तो तो पोटेशियम साइनाइड का सवाल उन्होंने उठा दिया कि जो राम, रामायण में जो रचना है उसमें कुछ बातें ऐसी है जो पोटेशियम साइनाइड की तरह है, तो ये तो लोग जहर की तरह वो काम करेगा।
इससे पहले भी वह बोलते रहे हैं। निश्चित।
तो ये सब बिंदु जहाँ तक है वो अपने जिस तरह से रखा रखा है उन्होंने, उसमें कहीं न कहीं सनातन धर्म हो या या हिंदू धर्म हो, उसे ऐसे इस धर्म में जो लोग हैं जिसकी आस्था है रामायण से, तो उसके आस्था पर जरूर ठेस पहुंचेगा। और जब ठेस पहुंचेगा तो आखिर ये जो N D A I N D I A गठबंधन वाले हैं वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के प्रति हिंदू की आस्था और बढ़ेगी और पोलराइजेशन उधर और बढ़ेगा। इसके लिए ये लोग खुद जिम्मेवार साबित हो रहे हैं।
शिक्षा मंत्री का अपने ही अपर मुख्य सचिव से जो ताना तानी है, जो अनबन है, वह सुलझ नहीं रहा है, दूसरे में वह नसीहत दे रहे हैं। सवाल यह भी है कि क्या लगता है कि तेज प्रताप यादव ने जो दावा किया है कि हमारा विभाग नंबर वन है और मेरा काम सभी लोग देख रहे हैं, क्या वो इशारा कर रहे हैं?
देखिए, तेज प्रताप जी ने जो भी कहा है उस विषय में आप ये देख लीजिए, उदाहरण सामने है कि आज शिक्षा विभाग के मंत्री किस तरह का बयान दे रहे हैं। शिक्षा विभाग के मंत्री का बयान जो आ रहा है, क्या आपको लग रहा है कि क्या शिक्षा विभाग के मंत्री का ऐसा बयान आना चाहिए? मेरे समझ से तो ये इस तरह के बयान से उनको कोई लेने देना नहीं है। उन्हें तो जो वास्तविक जो आज शिक्षा की स्थिति है, जो आज बच्चों को शिक्षा देने की बात है, शिक्षक की बहाली है, इन सब बिंदुओं पर चर्चा होनी चाहिए, न कि रामायण में पोटासियम साइनाइड है तो ये है, इस सब तरह की बात शिक्षा मंत्री, जिस राज्य के शिक्षा मंत्री इन सब बात को कहेंगे उस राज्य में शिक्षा का स्तर क्या होगा आप अंदाज कर सकते हैं।
इसलिए जहाँ तक के के पाठक जी का सवाल है, उन्होंने सुधार का प्रयास किया है।
जी जी।
ठीक है, सुधार के प्रयास में कुछ बातें बढ़ चढ़ के हो जाती है, उसमें भी सुधार करने की ज़रूरत है। वक्त आने पर जो अगर आपने कोई निर्णय लिया वो गलत निर्णय हो गया तो उसे सुधार करने की ज़रूरत है। तो काम करने वाले से तो गलती होती है।
निश्चित।
इसलिए के के पाठक जी यदि शिक्षा को सुधारने के लिए चाह रहे हैं तो उसमें निश्चित जो है मुख्य शिक्षा मंत्री का सहयोग आवश्यक है और मिलना भी चाहिए, जिससे कि मुख्य कारण यह है कि बिहार में शिक्षा का स्तर जो आज है, जो देखने के लिए मिल रहा है, माननीय मुख्यमंत्री जी का सत्रह साल का शासनकाल रहा, लालू जी का पंद्रह साल का शासनकाल हो गया, लेकिन आज क्या स्थिति है। आज शिक्षक की बहाली में जिस तरह से बहाली आज अब बीपीएससी से लिया जा रहा है, तो गुणवत्तापूर्ण शिक्षक का की बात ये लोग कर रहे हैं, तो आखिर ये सोच पहले क्यों नहीं आई, सत्रह वर्ष बाद क्यों आई?
बिल्कुल। निश्चित निश्चित है। एक सवाल ये भी है कि क्या लगता है जो अभी परिस्थिति बिहार की राजनीति में बनी हुई है, स्थिति अभी जो देखी जा रही है, नीतीश कुमार फिर से पलटी मार सकते हैं क्या?
देखिए, नीतीश कुमार जी आज तक जो कहते हैं वो करते नहीं हैं। उनका सीधा हम लोगों ने जो महसूस किया है, उनका जो कि जब वो किसी बात को कहते हैं वो करते नहीं हैं, और जब करते हैं तो वो कहते नहीं हैं।
जी।
तो अभी के परिस्थिति में क्या वो कह रहे हैं कि हम पलटी मारेंगे? कभी नहीं कहते हैं कभी पलटी मारेंगे, तो ज़रूर मार सकते हैं। इसलिए मेरा ये कहना है कि यदि वो अभी जिस तरह का उन्होंने बिहार में रह कर के कुर्सी की बात है, मुख्यमंत्री का कुर्सी, जब तक उन्हें अगली कुर्सी खाली नज़र नहीं आएगी तब तक वो अपने मुख्यमंत्री की कुर्सी किसी को देने वाले नहीं हैं, चाहे वो कोई हो।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था आम जनता पार्टी राष्ट्रीय के राष्ट्रीय अध्यक्ष विद्यापति चंद्रवंशी का। इस पर बस इतना ही। बने रहिए News4Nation के साथ। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए। धन्यवाद।